अगर हम यही फॉर्म अगर हम इसमें बदल दें, आरआरबी बिलासपुर में बदल दो, तो डाटा समझ रहे हो, अड़तीस इंटू दस कितना होता है, तीन सौ अस्सी। अगर तीन सौ अस्सी इसको अगर दस से गुना करें तो तीन सौ अस्सी सीट के लिए अढ़ाई लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं। अगर तीन सौ अस्सी का डबल कितना होता है, छिहत्तर। अगर सात सौ साठ सीट होता तो पांच लाख बच्चे भरते हैं, चौदह सौ सीट होता तो दस लाख बच्चे फॉर्म भरते। कंपटीशन देख लो पटना में। RRB ALP में जो मेन लड़ाई होगा ना, वो सीबीटी वन के लिए होगा। जो बच्चे सीबीटी वन क्रैक करेंगे, सीबीटी टू के लिए लड़ेंगे, वो हर जोन में जो कंपटीशन है सीबीटी टू के लिए, वहां पर एक सीट पे पंद्रह बच्चा लड़ेगा हर जोन में। लेकिन जो कंपटीशन बढ़ रहा है वो सीबीटी वन निकालने के लिए, वहां पर हर जोन में कंपटीशन ऊपर नीचे हो रहा है। वरना सीबीटी टू में जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे वहां पर तो एक सीट के लिए पंद्रह बच्चे हर जोन में लड़ेंगे, पंद्रह बच्चे सिर्फ। लेकिन मेन जो लड़ाई है वो सीबीटी वन का है, मैं आपको दिखाता हूं। और सीबीटी वन निकालना आसान है, आपका विश्वास कभी टूटने नहीं दिए। अट्ठारह में भी एनटीपीसी हुआ तो पूरा हो गया, टोटल उन्नीस लाख फॉर्म गिरा है।
है वो तो ग्रुप डी हुआ।
और आप एक बार आरआरबी पटना का जो डाटा देखोगे ना, होश उड़ जाएगा बाबू आप सभी का। उसके पहले बोल दूं, आपको सब जोन का दिखाऊंगा किस जोन में कितना कंपटीशन है, कितना फॉर्म गिरा है, कितना सीट है। लेकिन फॉर्म कितना भी गिरे, सीट कितना भी हो, सबसे पहले आपको एकदम पॉजिटिव रहना है और एकदम स्ट्रैटेजी वाले बच्चों की तरह सोचना है बाबू। आपको सिर्फ ये सोचना है कि सीबीटी वन में कितने बच्चे चुनकर जाएंगे, फाइनल नहीं, मतलब आपका जो सिलेक्शन पहले होगा सीबीटी वन में कितना सीट होगा हर जोन में, वो बहुत अधिक है। तो पहला टारगेट रखो सीबीटी वन अगर क्लियर कर लिए तो सीबीटी टू भी हो जाएगा। सीबीटी वन में कितना सीट है वो समझो बात को, और सीबीटी वन क्लियर करना आसान है। थोड़ा सा बता रहा हूं, एकदम दस सेकंड सुन लो मुझे। Math, reasoning, current affair GK वाला, प्लस आपका जनरल साइंस है। टोटल कितना है सेवेंटी फाइव का। मैथ, रीजनिंग, रीजनिंग बहुत आसान है रीजनिंग में, लेकिन आप रीजनिंग को हल्का में मत लेना, क्योंकि रीजनिंग में बहुत सारा क्वेश्चन स्टेटमेंट वाला और नॉन वर्बल पूछेगा बाबू। अगर रात को दस बजे वाला क्लास कर रहे हैं, डे कम से कम सौ क्लास करवाऊंगा, और आप देख भी रहे होंगे भैया अब रीजनिंग का जितना भी नॉन वर्बल है, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन सब बन रहा है। तो सौ क्लास करने के बाद ना इतना तो आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस ला दोगे भाई। और हर शिफ्ट में अट्ठारह में बाईस, तेईस, चौबीस क्वेश्चन बन रहा था। अगर यहां पर आप बीस क्वेश्चन भी अगर सही कर देते हैं, और मेरा विश्वास बोलता है रात को दस बजे वाला क्लास का अगर सौ सेट आप पूरा कर लिए जिस लेवल करवा रहे हैं बेसिक से लेकर, तो बीस नंबर बाबू कोई आपका छीन नहीं सकता। मैथ में मान कर चलो आपका ना पच्चीस क्वेश्चन आएगा 20 क्वेश्चन आएगा, 22 क्वेश्चन आएगा। आप मानकर चलो आपका बहुत लोग का मैथ कमजोर है, आप देख लेना एक बार हिसाब ऐसे बैठा लेना। मान लो आपका 16-17 क्वेश्चन, आप 6-7 क्वेश्चन मैथ का छोड़ भी सकते हो। 75 करने हम नहीं जाएंगे। सीबीटी 1 के लिए कितना लड़ना है ये सोचना है। करंट अफेयर 10 क्वेश्चन रहेगा, जीके भी मिलाकर। मान लो 6-7 क्वेश्चन यहां से आ गया आपका, कितना हुआ 26 16 42 पहुंच गया बाबू। तो यहां पर जो क्वेश्चन है, अगर जीएस का क्वेश्चन आपको सब नहीं करना है, 25 में 13-14 क्वेश्चन भी सही कर दिए ना, आपका जो डाटा है बाबू वो 55 प्लस पहुंच जाएगा। और सीबीटी 1 को तोड़ना कहते हैं, एक बार इसको समझो, उसके बाद हर जोन का डाटा आपको ना समझाते हैं बहुत बारीकी से। आंख बंद कर कर सीबीटी 1 की जो मेन लड़ाई है ना आपको तोड़ सकते हो। आपको कुछ नहीं करना है, बहुत कुछ नहीं पढ़ना है। जो आपको हम एएलपी सीबीटी 1 सीबीटी 2 का शिफ्ट वाइज क्वेश्चन दिए हैं ना एप्लीकेशन पर, आप इतना पढ़ लो एकदम दिल लगाकर। प्लस ग्रुप डी का जो 22 का क्वेश्चन है, ये साइंस का, बस ये दो पेपर आप पूरा कवर कर लोगे शिफ्ट वाइज ना, आपका साइंस में जितना नंबर चाहिए एग्जाम निकालने के लिए, कितना नंबर चाहिए बाबू आपको बताते हैं, उतना आ जाएगा। प्लस रीजनिंग का जो वीडियो दिए हैं, रीजनिंग का जो वीडियो दिए हैं आप सभी को, उतना अच्छे से कर लो। रीजनिंग में माई कलाल आपको कोई हिला नहीं सकता। प्लस रात को 10 बजे 100 सेट करवा रहे हैं, ये कर लेना। और एग्जाम से 20 दिन पहले एप्लीकेशन पर जो भी हो, मैं आपको 15 से 20 ना एकदम एक्सपेक्टेड पेपर का लाइव डिस्कशन कराऊंगा। उतना कर लोगे तो रीजनिंग में 20 से 22 नंबर हो जाएगा। इतना नंबर ही दरकार है सीबीटी 1 को तोड़ने के लिए, ठीक है। उसके बाद आप सभी को जीके का नोट सारा दिया हुआ है, ये सब कुछ 4 से 5 दिन और रहेगा। इसके बाद जो आपको सबको बता चुके हैं, जो नहीं जानते हैं, इसके बाद जो इसका दाम है बाबू 399 हो जाएगा। आरबी कोलकाता में जो टोटल फॉर्म गिरा है ना भाई, वो गिरा है आपका 97,000 फॉर्म गिरा है, ठीक है। सीट कितना है? 345 सीट है। सीबीटी 1 के लिए कितने बच्चे चुनकर जाएंगे इन 97,000 में से? तो भैया इसमें से जाएंगे इसका 15 गुना, यानी इतने बच्चे का भैया सीबीटी 1 में सिलेक्शन होगा। यानी एक सीट पर कितना बच्चा लड़ रहा है, ऐसे सोचो, एक सीट पर जो बच्चा लड़ेगा भैया 19 18, यानी एक सीट पर 18 या 19 बच्चा लड़ेगा सीबीटी 1 के लिए। और सीबीटी 2 में ना सब जोन के लिए बराबर है, मोटा मोटी हर जोन पर 15-15 बच्चे जो हैं वो लड़ेंगे हर सीट के। सीबीटी 2 के लिए जो बच्चे चुन कर जाएंगे सीबीटी 1 में, सीबीटी 2 के लड़ेंगे, वहां पर हर एक सीट के लिए 15 बच्चा लड़ेगा, ठीक है। अब इसमें से जो बच्चे का सिलेक्शन होगा वो लड़ेंगे इतने सीट के लिए, यानी एक सीट पर लड़ाई कितना होगा, 15 बच्चों का सीबीटी 2 के लिए। सीबीटी 1 में जो कंपटीशन है आपका वो 18 से 19 है कलकत्ता में। अगर बिलासपुर की बात करें ना, 4 लाख फॉर्म गिरा है, वैकेंसीज भी अधिक है 1316। और कितने बच्चे सीबीटी 1 के लिए क्वालिफाई करेंगे, इतने बच्चे। यानी यहां पर जो एक सीट का ये लड़ाई है बाबू, मानकर चलो एक सीट पर 20 बच्चा लड़ेगा सीबीटी 1 के लिए, उसमें से कुछ बच्चे छट जाएंगे, यानी 19,000 बच्चे लड़ेंगे ई सीट के लिए। फिर यानी यहां पर कंपटीशन कितना होगा एक सीट के लिए, 15 सीट के लिए। यानी जो भी बच्चे हर जोन में सीबीटी 1 क्वालिफाई करेंगे, फिर सीबीटी 2 के लिए जो लड़ेंगे वहां पर कंपटीशन हर एक सीट पर 15 बच्चा है हर जोन में। सीबीटी 1 में जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे सीबीटी 2 के लिए, वहां पर हर जोन के लिए एक सीट पर 15 बच्चा लड़ेगा। जो कंपटीशन बढ़ रहा है वो सीबीटी 1 के लिए बढ़ रहा है और सीबीटी 1 निकालना आसान है। तो यहां पर जो कंपटीशन है बाबू लगभग लगभग 20 सीट का है सीबीटी 1 के लिए। अगर यहां पर बात करें आरआरबी बेंगलोर का ना, तो 473 ठो क्या है सीट है, इतना फॉर्म गिरा है 1,61,000। और यहां पर देखो सीबीटी 1 में कितने बच्चे चुनकर जाएंगे, तो इतने बच्चे चुनकर जाएंगे। अगर यहां का आपको हिसाब बताऊं ना बाबू, यहां पर जो कंपटीशन है एक सीट पर वो है आपका 22, 22 सीट का कंपटीशन है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अगर अजमेर देखे बाबू तो यहां पर जो कंपटीशन है वो 25 सीट का है सीबीटी 1 में। सीबीटी 2 में तो सभी जगह 15 सीट का कंपटीशन है। अगर बात करें आरआरबी चेन्नई का ना, तो आरआरबी चेन्नई देखोगे यहां पर सीबीटी 1 के लिए एक सीट पर 31 बच्चा लड़ेगा। अभी आप देख रहे थे 18, 20, 22, 25, सीबीटी 1 के लिए एक सीट पर इतने बच्चे लड़ रहे थे। यहां पर क्या है, चेन्नई में एक सीट पर 31 बच्चा लड़ेगा। अगर मैं आगे आपको दिखाऊं आरआरबी मालदा ना, तो यहां पर कंपटीशन कम है बाबू। सीबीटी 1 के लिए जो बच्चे लड़ेंगे एक सीट के लिए वो 16 बच्चे लड़ेंगे। सीबीटी 2 के लिए तो 15 बच्चे लड़ेंगे एक सीट पर। सीबीटी 2 के लिए सम्मान है। अगर बात करें आरआरबी पटना, सबसे ट्रेंडिंग, सबसे हॉट, सबसे डिमांडिंग जोन, यहां पर देखोगे पच्चीस हजार फॉर्म गिरा है, सीट तो 38 है। कितने बच्चे चुने जाएंगे सीबीटी 1 के लिए, तो 570। और यहां पर देखोगे बाबू जो सीबीटी 1 क्वालिफाई कर लेगा सीबीटी 2 में जाएगा, वहां पर एक बच्चा लड़ेगा कितने सीट के लिए, तो लगभग लगभग 43.8, यानी एक सीट पर 44 कंपटीशन है। मतलब जितने बच्चे फॉर्म फिलअप किए हैं एक बच्चा लड़ेगा 44 एक सीट के लिए 44 बच्चे लड़ेंगे सीबीटी वन के लिए। आरआरबी पटना देख लो कंडीशन, 38 सीट है, 25,000 फॉर्म गिरा है। अगर हम यही फॉर्म अगर हम किसमें बदल दें, आरआरबी बिलासपुर में बदल दो, तो डाटा समझ रहे हो, 38 इंटू दस कितना होता है, 380। अगर 380 इसको अगर 10 से गुना करें तो 380 सीट के लिए 2.5 लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं। अगर 380 का डबल कितना होता है, 76। अगर 760 सीट होता तो 5 लाख बच्चे भरते हैं, 1400 सीट होता तो 10 लाख बच्चे फॉर्म भरते। कंपटीशन देख लो पटना में। आगे देखो आपका आरआरबी मुंबई, यहां पर कितना है, 8202 बच्चे सीबीटी वन क्रैक करेंगे, ठीक है, सीबीटी टू के लड़ेंगे। यहां पर जो कंपटीशन है 21 सीट का, सब जोन में मोटा मोटी गुवाहाटी में भी जो कंपटीशन है वो लगभग लगभग 21 सीट का है। अगर आगे बात करें, नहीं इतना ही आपको दिखाएं, अहमदाबाद में कंपटीशन आपका 20-21 सीट का है, अहमदाबाद में भी अच्छा खासा फॉर्म गिरा है, ठीक है। तो इससे आप एक चीज क्या निकालें, आपको डरना नहीं है बाबू, कोई भी एग्जाम हो आपको डरना नहीं है, एकदम स्ट्रैटेजी के तहत आप काम करो। आपको तो बता दिए।